Very good morning to all of you. एक बार फिर से इंग्लिश की इस क्लास के अंदर स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे Class 11th Bihar board की एक पोएट्री को WherethemindiswithoutFear, तो लिखा है Rabindranath Tagore ने। बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट से आप देखेंगे हर स्कूल यूनिवर्सिटी के सिलेबस के अंदर। चलिए ज़रा इसको शुरू करते हैं और देखते हैं क्या कहा है Rabindranath Tagore ने इस पोएट्री। देखिए, थोड़ा मैं इस पोइट्री को पढ़ाने से पहले आपको ओवरव्यू दे दूं कि है क्या इसमें। दरअसल एक प्रार्थना, एक दुआ है, दुआ है जिसमें उन्होंने एक दुआ मांगी है रब से और कहा है कि मेरा देश कैसा होना चाहिए। दुआ की शुरुआत जो प्रिंसिपल क्लॉज है वो लास्ट में है, मतलब यहाँ से शुरू की। दुआ क्या है? My father, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, my father last line से पोइट्री की शुरुआत हो रही, प्रिंसिपल क्लॉज जो है बिल्कुल लास्ट में है। यहाँ देखिए, my father, my father का मतलब माई गॉड, यहाँ पर फादर मतलब गॉड। वो कहते हैं लेट माई कंट्री अवेक, मेरे मुल्क को जगाओ और मेरे मुल्क को बनाओ, तैयार करो, को जागरूक करो, into the heaven of freedom, आज़ादी की उस जन्नत में। ठीक है, याद रखिएगा, लेट माई कंट्री अवेक, मेरी, मेरे मुल्क को जगाओ आज़ादी की उस जन्नत में। कहाँ? अब इसकी शुरुआत यहाँ पे हो रही है, जहाँ Wherethemindiswithoutfear, जहाँ पे जो जहन है, जहाँ पे दिल है, बिना डरे हो, यानी कि खौफ ना हो उसके अंदर, कॉन्फिडेंट हो और खौफ और भय वाला माहौल ना हो। Where the head is held high, यहाँ पे सर फख्र से बुलंद हो, हर शख्स कह सकता हो कि हम इस मुल्क के नागरिक हैं, इस मुल्क के शहरी हैं और हमें उतनी ही आज़ादी है जहाँ दूसरे को जितनी आज़ादी होती है। तो यहाँ पर एक दुआ कर रहे हैं। और कैसा मुल्क चाहिए? जहाँ पर तालीम फ्री हो। फ्री का मतलब ये नहीं कि उसके पैसे नहीं लिए जाए, इसका मतलब ये नहीं कि तालीम सिर्फ एक कम्युनिटी के लिए होनी चाहिए। हर शख्स चाहे वो किसी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, उसके लिए तालीम फ्री होनी चाहिए, उसके लिए एक्सेसिबल होनी चाहिए। Where the world has not been broken into fragments, देखिए फ्रेगमेंट्स का मतलब होता है टुकड़े, हिस्से। जहाँ पर दुनिया हैज़ not been broken, टूटी हो, मतलब दुनिया का मतलब हमारा मुल्क, जहाँ पर छोटे छोटे टुकड़ों में ना टूटा हुआ, ना बटा हुआ हो। दुआ कर रहे हैं कि हमें ऐसा देश तैयार कर दो अब कि जहाँ पर जो हमारा हिंदुस्तान है, जहाँ पे हमारा मुल्क है, वो छोटे छोटे टुकड़ों में ना टूटा हुआ हो, ना बटे। Where the world has not been broken up into the fragments, fragments का मतलब छोटे छोटे टुकड़े। बाय नैरो डोमेस्टिक वाल, मजहब की तंग दीवार में। यहाँ पे नैरो डोमेस्टिक वाल का मतलब जात पात की दीवार, मजहब की दीवार के अंदर हम लोग ना बटे हुए। हमारा ऐसा हिस्सा नहीं है कि कुछ कोई चंद लोग जो है, अ, ये कह रहे हों कि हम मुसलमान हैं।
छोटी छोटी दीवार है और ये तंग नज़री की दीवार है। हमें ऐसा मुल्क नहीं चाहिए, बल्कि ऐसा चाहिए जहाँ पर ये सारी चीज़ें। यहाँ कह रहे हैं where words come out from the depth of, जहाँ पे सच जो है, जहाँ अल्फाज, जहाँ पर लोगों की बातें निकल के आती हों सच्चाई की गहराई से, डेप्थ ऑफ सच्चाई की गहराई, सच बोला जाए। ऐसा मुल्क जहाँ पर ऐसा मुल्क जहाँ पर सब लोग सच बोलते हो, एक दूसरे को धोखा ना देते हों, ठीक है, एक दूसरे से सच्चाई से काम लेते हों, वफादारी से काम लेते हों, ऐसा मुल्क चाहिए। Where tireless striving stretches its arm towards perfection. देखिए टायरलेस का मतलब अनथक, स्ट्राइविंग का मतलब कोशिश, स्ट्रेच का मतलब खींचना। जहाँ पर कोशिशें अनथक जारी हो टुवर्ड्स परफेक्शन, परफेक्शन की तरफ। यहाँ पर कहने का मतलब ये है, यहाँ पर कहने का मतलब ये है, Rabindranath Tagore ये कहना चाह रहे हैं कि मतलब अगर एक इंसान कोशिश करे अपने बाजू को कहीं पर ले जाए तो वो बिल्कुल वो टायरलेस हो, अनथक हो, ये नहीं कि थोड़ी कोशिश किए रुक गए, थोड़ा पढ़े तो रुक गए, थोड़ी मेहनत किए रुक गए। वही कह रहे हैं हमें ऐसा जज्बे से भरा हिंदुस्तान चाहिए जहाँ पे लोग थके ना हो, टायरलेसली मेहनत करें। Where tireless striving stretches its arm, यहाँ पर कोशिशें अनथक हो, किस चीज़ के लिए? परफेक्शन के लिए। आगे देखिए, आगे लिखा हुआ where the clear stream of reason has not lost way into the dreary desert sands of dead habit. कहना ये चाह रहे हैं कि जहाँ पर स्ट्रीम का मतलब धारा, रीजन का मतलब मकसद, फिक्र, सोच, क्लियर का मतलब वाज़े, जहाँ पर सोच की वाज़े धारा मतलब वाज़े फिक्र हैज़ not lost, यानी कि इंसान की सोच वो बर्बाद नहीं हो, हैज़ not lost नहीं खो चुकी हो, इट्स वे अपने रास्ते को, इनटू the डियरी डिजर्ट सुनसान रेगिस्तान के अंदर जहाँ पर बुरी आदतें हों। मतलब कहना चाह रहे हो ऐसा नहीं हो कि जहाँ पर लोगों की सोच बर्बाद हो गई हो, जहाँ पर लोग गुमराह हो गए हों, ऐसा देश नहीं चाहिए रब, बल्कि ऐसा देश चाहिए जहाँ पर रीज़न बिल्कुल क्लियर हो, विवोक विवेक बिल्कुल क्लियर हो, फिक्र बिल्कुल क्लियर हो, उसके अंदर अच्छी चेतना चाहिए, लोगों की अच्छी फ़िक्र चाहिए एक दूसरे के ताल्लुक से। ऐसा नहीं हो कि लोग ऐसी सोच रखते हों जहाँ पर दूसरों की बर्बादी हो, वरना वो क्या होगा, वो lost, it will be lost its way into the dreary desert, उस सुनसान वादी में चला जाएगा। ऐसे, ऐसी वाज, ऐसी आदतें नहीं चाहिए, ऐसी सोच नहीं चाहिए, बल्कि ऐसी सोच चाहिए जो सबके साथ हो, सबके लिए हो। Where the mind is led forward by thee, दी का मतलब आप, तुम, जहाँ पर जहन को, को आगे बढ़ाया जा रहा हो आपके द्वारा, यानी जहन की तरक्की हो आपके द्वारा, कहाँ तक, इनटू इवर वाइडनिंग थॉट। जहाँ पर देखिए सोच इंसान की ये सोच पहले छोटी होती, बड़ी होती, फिर बड़ी होती, और बड़ी होती, और बड़ी होती, मतलब बढ़ती जा रही है। वही इसी को कहते हैं इवर वाइडनिंग, जो हमेशा बढ़ता रहे। तो वही कहना चाह रहे हैं कि आपकी सोच को आपके द्वारा बढ़ते हुए देखना चाहिए, आपकी सोच बढ़ती हुई होनी चाहिए। ऐसे, ऐसा देश चाहिए उनको, ऐसा देश चाहिए, और इसके लिए वो दुआ कर रहे हैं। मतलब हमें ऐसा देश चाहिए where the mind is led forward, जहाँ उसको आगे बढ़ाया हो गया, बाय you आपके द्वारा, इनटू इवर वाइडनिंग थॉट, हमेशा बढ़ते हुए सोच की तरफ, पॉजिटिव सोच की तरफ, एंड एक्शन। सिर्फ ऐसा नहीं कि सोच अच्छी हो, बल्कि आज थोड़ा सा काम किया, थोड़ा फिर कल ज़्यादा काम किया, और मेहनत, और मेहनत, और मेहनत, और मेहनत किया। इस तरीके से हमारी जो मेहनत है और क्या होगी, और बढ़ती जाएगी। और यही दुआ है दरअसल। तो मैं आपको बताया कि जो प्रिंसिपल क्लॉज है वो लास्ट में था, जो यहाँ था कि ये दुआ करते हैं माई फादर यानी my God let my country awake, मेरे मुल्क को जगा, into the heaven of freedom, आज़ादी की उस जन्नत में, इस जन्नत में जहाँ ये सारी चीज़ें हों, जहाँ सर फ़ख्र से बुलंद हो, जहाँ पे, अ, डर नहीं हो, जहाँ पे इल्म फ्री हो, नॉलेज फ्री हो, एक्सेसिबल हो, जहाँ पे लोग टुकड़ों में ना बटे हुए हैं, मजहबी दीवार में, ज़ात पात की दीवार में, जहाँ पर सच्चाई हो, जहाँ पर अनथक कोशिशें हो, जहाँ पर परफेक्शन हो, जहाँ पर लोग अपने मक-, मकासिद को ना खो सकें, जहाँ पर इंसान की फ़िक्र और सोच हमेशा बढ़ने वाली हो। इस तरीके से आज का ये वीडियो कंप्लीट हुआ। उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया हो। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई, please comment in the comment section. Thanks for watching this video, have a good time. जाते जाते आपसे गुजारिश है, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर, आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, please do subscribe my channel. Thanks for watching once.